नमस्कार। सो वही मेरी लखनऊ की सीरीज़ में आपका स्वागत है और मैं आपको दिखा रहा हूँ सरस्वती medical college. तो आप सोच रहे होंगे कि सर जिस तरीके से आप हर college में गए, तो जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि मैं लखनऊ के क्षेत्र में आठ प्राइवेट college पढ़ते हैं। देखिए हिंदुस्तान में ये है कि आप आगे बढ़ते जाओगे college आते जाएंगे। और मैंने आपको पहले भी बताया है कि नारायणा को मैंने कानपुर में गिन लिया है। और फिर तो लखनऊ क्षेत्र में जैसे पहले हमने बात की थी, टोटल आठ college पढ़ते हैं, प्राइवेट की बात कर रहा हूँ, और दो फेमस सरकारी तो है ही, किंग जॉर्ज और राम मनोहर लोहिया। उन आठ में से दो हमने फिर से जिक्र किया था, बाराबंकी में थे, तीन मनल्टी हैं और एक दो टी एस मिश्रा और प्रसाद और ये सरस्वती medical college. और सही मायनों में सीधे शब्दों में तो ये medical college कहलाने लायक ही नहीं है, ये तो एक टूटी फूटी बिल्डिंग है। और आपको ना देखिए, तभी मैंने ये वेबसाइट ही दिखा दी। इस वेबसाइट से आपको आइडिया ये लग जाएगा कि उस वेबसाइट की क्वालिटी और पिक्चर की क्वालिटी से जो आपको आइडिया लग जाएगा, यही इस college की क्वालिटी है। और सबसे पहली बात यह है कि इसका जो एड्रेस है ना, वो सरस्वती medical college Unnao है ही नहीं। उन्नाव देखिए एक शहर भी है और एक कस्बा भी है। ये डिस्ट्रिक्ट उन्नाव है, ये बिल्कुल ठीक है कि लखनऊ कानपुर हाईवे, बट सच्चाई की बात यह है कि यहाँ पर कुछ तो वो था एक छोटा सा ये नवाबगंज टोल प्लाजा। तो पहले इसको जिक्र करते हैं। जब मैं लखनऊ से निकला कानपुर जाने के लिए, खैर मैं कानपुर जा नहीं रहा था, समझाने, तकरीबन लखनऊ से चालीस पैंतालीस किलोमीटर आगे और कानपुर से तीस पैंतीस किलोमीटर पहले ये college बिल्कुल रोड के ऊपर है। नवाबगंज एक छोटा सा कस्बा है जिससे ये कुछ पंद्रह किलोमीटर पहले है, पर ये एरिया है डिस्ट्रिक्ट उन्नाव और यहीं पर कहीं उन्नाव शहर भी है। बिल्कुल जिसे कहते हैं चार दीवारी खड़ी है वो भी टूटी फूटी। जी हाँ, चार दीवारी खड़ी है वो भी टूटी फूटी, क्योंकि इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता और शायद इसी से मैं वो बेटर दिखा पाऊँगा। बिल्कुल जब हम लखनऊ से कानपुर जा रहे थे तो लेफ्ट हैंड साइड पे college आया। college के अंदर छोड़िए, बाहर छोड़िए, एक ठीक इस college के इधर एक चाय वाला है। मैं वहाँ जाके मैंने अपना कैमरा लगाया तो यहाँ के सिक्योरिटी गार्ड भागते हुए यहाँ पर आ गए कि आप किसी भी तरीके से शूट नहीं कर सकते, क्योंकि बाहर से आपको आइडिया लग जाता है। अक्सर जैसे मैंने वो मायो बाराबंकी दिखाया, कम से कम बाहर से तो सुंदर है, बट ये तो बाहर से भी उतना ही ख़राब है जितना जो college को बाहर से चला जाएगा। और मेरे को बिल्कुल सच बात आती है, दो हज़ार तेईस में देखिए मेरे क्लाइंट थे दो सौ सोलह नंबर वाले, उत्तर प्रदेश के, कम बजट वाले, और उन्होंने भी ये कहा सर सरस्वती वेंकटेश्वरा और एन सी आर तो वहाँ पढ़ाने से अच्छा है कि बच्चा घर ही बैठ जाए। और ये बिल्कुल उनकी बात सच थी। और इसलिए मैं समय निकाल के स्पेशली मैंने सोचा था है कि 2024 एडमिशन से पहले तकरीबन मैं एटलीस्ट नॉर्थ इंडिया के तो सारे कॉलेज पर्सनली विजिट करूँ। और जो उन्होंने फीडबैक दी थी वो मतलब ख़राब कहना भी इस कॉलेज की तौहीन है, ये तो मतलब कॉलेज कहलाने लायक ही नहीं है। और शायद बाकी दोनों भी ऐसे निकलेंगे जब मैं जाऊँगा एनसीआर और वेंकटेश्वर गजरौला, जो बहुत जल्दी मैं कवर करूँगा। <coughs> मतलब कुछ भी नहीं है, कुछ मतलब कुछ भी नहीं है, पता नहीं क्लासेस भी होती हैं नहीं होती हैं, पेशेंट फ्लो तकरीबन ज़ीरो, कुछ भी नहीं है। और जो इसे इधर चाय वाला बैठा हुआ था जहाँ मैंने वीडियो बनाने की कोशिश करी, उन्होंने बताया कि भैया बस बच्चे भी ऐसे आते हैं टूटे, मतलब वो उसने एक इंटरेस्टिंग बात बोली कि बहुत सारी बच्चों ने नॉर्थ ईस्ट की शक्लें होती हैं। तो वही मैं समझ सकता हूँ, वो जो वही फ्रॉडी एजेंट करते हैं कि नॉर्थ ईस्ट के बच्चे को हम तुम्हारा सत्तर लाख में काम करा देंगे, हमें ऊपर से पाँच लाख दे दो। बल्कि इस कॉलेज में आने के लिए वो बेचारे बच्चे पाँच लाख रुपए भी देते होंगे, जिनके तीन सौ साढ़े तीन सौ नंबर मार्क्स हैं, ज़्यादा नॉलेज नहीं है। उनको बताया जाता है कि लखनऊ शहर का कॉलेज है, और जब वो यहाँ पर शायद आते होंगे सब काम कराने के बाद। और ऐसा हुआ जैसा मैंने आपको बताया कि जब मैं इवन जो आपने वीडियो देखा होगा जो मैंने प्रसाद के बाहर बनाया था, और वो भी कोई बहुत शानदार कॉलेज नहीं था, और मुझे वहाँ दो बच्चे मिले थे जो नॉन यूपी थे। मैं कहा यार ये तो उन्होंने कहा सर हम महाराष्ट्र से हैं, नंबर हमारे थोड़े कम थे भाई तीन सौ की रेंज में, महाराष्ट्र में सीट मिलती नहीं है, डीम्ड भी तीन सौ के रेंज में जो भी था वो नाइन्टी या वन सी आर प्लस होगा, ये सेवेंटी का था। हम बिना कॉलेज देखे आए और हमेशा सोचा भी नहीं था, पता भी नहीं था कि कोई इतना ख़राब भी हो सकता है। और वो प्रसाद की बात कर रहे थे, तो इमेजिन कीजिए सरस्वती को बेचारे देख लेते तो क्या होता। तो ये इंडिया की ट्रेजिडी है कि बेचारे बच्चों को शायद और पेरेंट्स को पता भी नहीं होता कि एक चलता हुआ running N C N M C approved college इतना ख़राब हो सकता है जितने ख़राब उत्तर प्रदेश में हैं। देखिए पंजाब के चाहे सारे प्राइवेट हम देखें, हरियाणा में भी खैर ख़राब है हम जानते ही हैं, राजस्थान में भी एक आध ख़राब है, लेकिन इतने ख़राब तो शायद बेचारा वो वहाँ का बच्चा सोच भी नहीं सकता कि it is possible also that some college can be that bad. तो वो जो मैं हमेशा कहता हूँ महावीर भोपाल या you know for that matter world medical college Jhajjar, उसी की रेंज का ये बिल्कुल ही मतलब बॉटम इंडिया की अगर हम ट्वेंटी कॉलेज देखेंगे MBBS के लिए प्राइवेट मेडिकल, उसमें डेफिनेटली इसका नाम होगा। और शायद बॉटम मोस्ट भी हम कह सकते हैं, अनलेस अनटिल मैं एक बार देखा हूँ बाकी जो यूपी कॉलेज है कि वहाँ किससे ही कॉम्पीट कर रहे हैं। लेकिन डेफिनेटली चिंता मेरी ये है कि यहाँ पर रह के नेक्स्ट बच्चे कैसे पास करेंगे। देखिए सच्चाई क्या है कि ये नहीं पढ़ा रहे, सब कुछ हो रहा अभी तक तो क्या था कॉलेज ने पास कर दिया, बेड़ा पार लग गया बच्चे का। अब समस्या ये होगी, वो कहते हैं जी बच्चा खुद पढ़ ले, मुझे खुद पेरेंट ही कहते हैं सर बच्चा, मैं कहा मैं कहा जी मैं कहा जी बच्चा पढ़ ही नहीं पाएगा क्योंकि बच्चा तो फिर सत्रह साल का है ना, उसको यहाँ पर इतनी छूट मिल जाएगी, क्लास होती ही नहीं है, हॉस्टल में वो सो रहा है, आमने सामने घूम रहा है, तो आपको पता भी नहीं ना कि बच्चा कॉलेज में जा है ही नहीं, नहीं है, दस दस दिन के लिए कॉलेज हॉस्टल से गायब होता होगा, या वहाँ पर है भी तो आपको पता ही है कि उम्र वो ऐसी होती है, थोड़ी बिगड़ने की नाजुक उम्र। और जो चाय वाले ने अगर फीडबैक दी वो मैं आपको सबको वीडियो में बता दूँ तो शायद आप जो बेचारे पढ़ भी रहे उनको आप निकाल के ले जाओगे। तो बहुत बुरा हाल है। और जैसा मैंने कहा कि शायद पहली बार होगा कि मैं गेट के सामने खड़े होकर भी नहीं बना पाया वीडियो। मिश्रा और ईरा में भी मैंने नहीं बनाया, पर सच बताऊँ दोनों दिन ऐसा हुआ था, पहले दिन ईरा मेरा लास्ट कॉलेज था, दूसरे दिन मिश्रा मेरा लास्ट कॉलेज था, और शायद तब तक मैं थक गया था, इसलिए मैं आपको टी एस मिश्रा और ईरा का नहीं बना पाया। पर ये तो मेरा सेकंड डे का पहला कॉलेज था, मैंने रूट ही ऐसे बनाया था, लेकिन उसके हिसाब से जो गड़बड़ हुई वो बड़ी भयंकर है। और इस कॉलेज से तो बिल्कुल बचिए, बिल्कुल बचिए। मैं हैरान हूँ कि जब 2023 में अच्छा भला ये काउंसलिंग के बाहर था, तो मतलब क्या के दिखा के क्या खा के, let me put it this way, इस कॉलेज को दोबारा से अप्रूवल मिल गया। और इसी तरह के सर आप चाहते हैं कि आप अच्छे कॉलेज में जाएं और किसी भी कॉलेज में ना पहुंच जाएं जहां पढ़ के पता चले। याद रखिए स्पेशली जब 2024 से लोग इंडिया में एडमिशन लेने वाले हैं कि अब वो काम नहीं होगा कि एक बार एडमिशन हो गया तो काम ख़त्म, पैसे पूसे कॉलेज वालों को दे दुला के हम पास कर लेंगे। क्योंकि जब यूनिवर्सिटी, और खैर अब तो बहुत सारे यूपी के कॉलेजेस भी अगर अटल बिहारी सरकारी यूनिवर्सिटी में आ गए तो कैसे पास करेंगे। चलो ठीक है, कॉलेज लेवल पे आप करवा दोगे चीटिंग वगैरह जो कॉलेज करवाते हैं, पर जब नेक्स्ट होगा जो कि सेंट्रलाइज पेपर होगा, इन बच्चों को कोई नॉलेज नहीं होगी। तो बहुत सोच समझ के इस कॉलेज में जाने का फैसला कीजिए। और मैं कह सकता हूँ शायद इस कॉलेज से बेटर तो कहीं अब्रॉड के कॉलेज होंगे जो आपको एटलीस्ट पढ़ाएंगे तो सही। और हमसे काउंसलिंग लेना चाहते हैं, हमारी प्रीमियम सर्विस लेना चाहते हैं, आप जानते ही हैं, 9643362320 पे कॉल कीजिए। और मैं हमेशा आपको समझाता हूँ कि हमारी फर्स्ट कॉल भी पेड ही होती है, इसलिए हम आपको कॉल नहीं करते। जिसने बात करना होता है वो हमें फ़ोन करता है। आपका दिन शुभ हो, नमस्कार, बाय बाय।